नमस्कार दोस्तों सजन न्यू लेंड गी तरफशे सभी किसान भायोगो राम राम आज भै आपको एक वीडियो बना रहे हैं न्यू लेंड शपन भी CRDI ये भै ट्रेक्टर आपने मगडग भाईगा ट्रेक्टर मगडवर संजे जिन्होंने CRDI का लौंच होते ही पहला ट्रेक्टर दिया था और फिर अगला ट्रेक्टर फिर उन्होंने न्यू लेंड गा शपन भी स्यार ड्रेक्टर लिया क्योंकि जो इसकी चाल जो स्पीड जो एवरेज वगारा सब चीजों को देखते हुए बाई ने फैसला लिया कि अगला ट्रेक्टर भी यही मोडल लिया जाए और यह ट्रेक्टर बाई का प्रोप पर चल रहा है गोडी के अंदर बहुत ही अच्छा रजल्ट दे रहा है अच्छा ट्रेक्टर चल रहा है अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है पैसेट एच्पी के अंदर यह ऑघ है और जो वेट वगयर prima को भी ऊटल सोटबंगाइश सबैष्ट नगतrz Come आइसमें कुछ भी वह लगा है नहीं होगा है और तो फीटो एच्पी एच्पी के अंदर जो फैसेट प्रफोर्माट ट्रेक्टर के उपर दिया गया है चोशेट एच्पी की पीटियो पाउर दे रहा गई रहा है 47.7 किलोवाट जो दिया जाहूर चोशेट एच्पी जो के एक एच्पी लोस हो रही है पीटियों के अंदर तो यह अपना न्यू अलेंड स्याइड जो इस ट्रेक्टर के अंदर दिया गी है तो पीटियों की पाउर वह अदर कंपनी किसी के पास भी नहीं है के 45 एच्पी के अंदर 46 HP के पीटियों दिया गया है और फिर अब ये अपने इंडिया में जो लोन चुआ है तो इसके बहुत ही अच्छे रजल्ट और परफॉर्मेंस आ रही हैं तो जो भी किसान भाई का ट्रेक्टर खरीदना सारह है तो इस तरह किसान भाई से मिलें और संपरक करें और अब ट्रेक्टर को देखें और फीडबैक लें कि इस ट्रेक्टर में क्या कुछ ऐसी खासियत है जो और ट्रेक्टरों से अलग है नया ट्रेक्टर जो और कंपनियों के CRDII आए वे उन ट्रेक्टर को देखते हुए न्यू ओलेंड में आप जहां भी देखोगे वो अलगी चीजे दी गई है और जो ट्रेक्टर चल रहे हैं बहुत ही अच्छा रजल्ट दे रहे हैं फीडबैक दे रहे हैं तो CRDI के नाम से किसान भाई वो जो एक अववा चल रहे है उस चीज़ को ना देखते हुए जो किसान भाई ट्रेक्ट जो न्यू अलेंड का है उस ट्रेक्टर में आप देखोगे को सभी जगह आपको एक अलग सी वाचिस देखाई देगी चाहिए वो सेंसर हो या इनके जो भी इसके अंदर दी गई है टेक्नोलजी और ट्रेक्टरों से आपको अलग देखाई देगी धन्यवा दोस्तों इस करें की जो भी फीड़ में